हमारे चैनल को subscribe करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो Aaj Hum बनाने जा रहे हैं Veg cheesy pasta. देखिए कितना ज़्यादा tasty दिख रहा है और इसे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए हम इस बहुत ही tasty Veg cheesy pasta को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम Pasta बॉईल करेंगे। तो एक बर्तन में पानी बॉईल करने के लिए रखे हैं, तो हम उसमें आधा चम्मच नमक डाले हैं। तो देखिए पानी बॉईल हो गया है। तो अब हम इसमें एक गिलास फ्यूसली Pasta लिए हैं, आप कोई भी Pasta का यूज कर सकते हैं। तो देखिए हम इसमें एक गिलास Pasta डाल दिए हैं और इसे हम अच्छी तरह से उबाल लेंगे। हमें इसे लगभग अस्सी परसेंट तक उबालना है। इसे उबालने में लगभग सात से आठ मिनट तक लगते हैं। तो इसे अच्छी तरह से उबाल लें। तो देखिए अब ये उबल गया है और दुगने साइज में हो गया है। तो आप इसे चेक करने के लिए इस तरह से इसे कट करके देख सकते हैं। अगर ये इस तरह से इजीली कट जाए तो ये बॉईल हो गया है। हमें इसे इतना ही बॉईल करना है। तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। तो देखिए अब हम इसे एक स्ट्रेनर में रखकर छान ले रहे हैं। तो देखिए हमारा Pasta अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। तो हम एक पैन में दो चम्मच ऑयल लिए हैं और हम इसमें दस लहसुन की कलियां को क्रश करके लिए हैं और एक मिर्च को बारीक काट करके लिए हैं। तो देखिए हम इसे एक बार चलाते हुए पका ले रहे हैं। हम इसे लगभग एक मिनट तक अच्छी तरह से पका लेंगे, जिससे लहसुन का कच्चापन निकल जाए। तो अब हम इसमें एक प्याज को बारीक काट कर लिए हैं, तो हम इसमें प्याज को डाल देंगे और इसे भी चलाते हुए लगभग एक से दो मिनट तक पका लेंगे, जिससे प्याज का कलर थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो जाए। तो देखिए प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो गया है और इसका कलर थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो अब हम इसमें एक गाजर को बारीक काट कर लिए हैं, तो हम इसे इसमें डाल देते हैं और इसे भी हम चलाते हुए कुछ मिनट तक पका लेंगे। और अब हम इसमें आधा शिमला मिर्च को बारीक काट कर लिए हैं और इसे भी इसमें मिक्स कर ले रहे हैं और कुछ मिनट पका लेंगे। और हम एक टमाटर को बारीक काट कर लिए हैं, तो इसे भी हम इसमें मिक्स कर दे रहे हैं। हम सारे वेजिटेबल्स को इसमें डाल दिए हैं और हम इसे पका ले रहे हैं। तो अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। हम नमक अभी ही डाल दे रहे हैं, जिससे सारी सब्जियां जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं और जल्दी से पक जाएं। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से चलाते हुए पका ले रहे हैं। तो देखिए अब सारी सब्जियां अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें दो चम्मच टोमेटो केचप डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच सोया सॉस डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच रेड चिली सॉस डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और एक चम्मच वाइट विनेगर डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हम इसमें सारे सॉसेस ऐड कर दिए हैं। तो अब ये तैयार है। तो अब हम इसमें Pasta डाल रहे हैं जो हम पहले बॉईल करके रखे थे और इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से।
तो देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है और अब Pasta तैयार है। तो अब हम इसमें one by four teaspoon chilli flakes डालेंगे और वन बाई फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे और इन सबको डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अब Pasta तैयार है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अब लास्ट में हम इसमें
थोड़ा सा क्रश किया हुआ प्रोसेस्ड चीज़ डालेंगे।
और इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अब हमारा बहुत ही tasty Veg cheesy pasta तैयार है। इसे बनाना बहुत आसान है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को subscribe करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले।